हेलो फ्रेंड्स, nowalert के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। साउदर्न Railway की तरफ से भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हुआ है एंड यहां पे देख ही सकते हैं जैसे दोस्तों 21 अप्रैल 2021 को ये नोटिफिकेशन जारी हुआ था। एंड यहाँ पे जो नेम ऑफ द पोस्ट की बात करते हैं तो Nursing Superintendent के लिए जॉब पोस्ट है, साइकोथेरेपिस्ट के लिए यहाँ पे जॉब पोस्ट है, ECG Technician के लिए यहाँ पे जॉब पोस्ट है, Haemodialysis Technician के लिए जॉब पोस्ट है, Hospital Assistant के लिए है, House Keeping Assistant के लिए है, lab assistant grade second and radiographer के लिए भी जॉब पोस्ट निकल के आ रखी है। तो ये इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, इसके बारे में हम आगे पूरा पढ़ेंगे, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको मैं पहले ही बता दूंगा। बाकी अगर आपको मैं बताऊं इस जॉब पोस्ट के बारे में तो यहाँ पे 10वीं पास, 12वीं पास, ग्रेजुएट एंड नर्सिंग वाले अप्लाई कर सकेंगे। सैलरी की बात करता हूँ तो पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर के एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक की आपको सैलरी देखने को मिल जाएगी। ऑल इंडिया फॉर्म होने वाला है, ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। 30 अप्रैल तक की इसकी लास्ट डेट होने वाली है, इससे पहले पहले आप अप्लाई कर दीजिएगा। सीधी भर्ती होगी, यहाँ पे कोई भी आपका रिटन एग्जाम नहीं होगा, सिर्फ आपका इंटरव्यू के बेसिस में आपका सिलेक्शन होने वाला है। बाकी अपडेट्स के लिए आप पूरा देखते रहिएगा वीडियो, आपको सारी नॉलेज मिल जाएगी। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल में नए हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन को ऑल में सेट करिए एंड लाइक करिए इस वीडियो को, ताकि लेटेस्ट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँचती रहे। एंड यहाँ पे आप W W W dot now alert dot in लिख सकते हैं मेरी वेबसाइट में आने के लिए। तो साउदर्न Railway की तरफ से रिक्रूटमेंट आई है एंड इस जॉब पोस्ट के लिए अगर आप भी अप्लाई करना चाहते हैं तो मैं आपको यहाँ पे बता दूँ Nursing Superintendent एंड यहाँ पे अदर पोस्ट भी निकल के आई है, जहाँ पे इसकी एज लिमिट होगी 18 साल से लेकर के 40 साल तक की एंड एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा ओबीसी कैंडिडेट्स को 3 साल का एंड एसटी एससी कैंडिडेट्स को 5 साल का। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो सिर्फ आपका इंटरव्यू के बेसिस में आपका सिलेक्शन होने वाला है। एंड अगर एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो यहाँ पर आपको कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल फ्री फॉर्म होने वाला है। वहीं अगर सैलरी की बात करते हैं तो 18,000 से बेसिक पे सैलरी आपकी स्टार्टिंग हो जाएगी एंड अलग अलग पोस्टों के हिसाब से आपकी सैलरी स्टार्टिंग होगी। तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा एंड रजिस्ट्रेशन करने का भी लिंक मिल जाएगा, जहाँ पे आप अप्लाई करके इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो ये इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन एंड यहाँ पे आप नोटिफिकेशन में देख सकेंगे education qualification and age limit. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नर्सिंग असिस्टेंट के लिए 20 से लेकर 40 साल तक की एज लिमिट है। वहीं यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन इस जॉब पोस्ट के लिए जो मांगा गया है आप एक बार खुद से ज़रूर पढ़ लीजिएगा। वहीं अगर आप ECG Technician के लिए टेन प्लस टू मांगा गया है, ग्रेजुएशन इन साइंस मांगा गया है, एज लिमिट यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। साइकोथेरेपिस्ट के लिए यहाँ पे बैचलर डिग्री मांगी गई है एंड यहाँ पे टेक्नीशियन के लिए बीएससी प्लस डिप्लोमा मांगा गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लैब असिस्टेंट के लिए 12वीं पास मांगी गई है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं Radiographer के लिए ten plus two physics chemistry and diploma अगर आपके पास है तो वो अप्लाई कर सकेंगे। एज रिलैक्सेशन मैंने आपको पहले ही बता दिया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अगर यहाँ पे बात करते हैं तो इंटरव्यू के बेसिस में आपका सिलेक्शन होने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं साफ साफ लिखा गया है कि यहाँ पे टेली कॉन्फ्रेंस की तरह इंटरव्यू होगा आपका। तो यहाँ पे आप पूरा डिटेल नोटिफिकेशन देख सकते हैं एंड जिस भी जॉब पोस्ट के लिए अगर आपको अप्लाई करना है तो आप यहाँ पे जैसे मान लीजिए नंबर ऑफ नंबर वन पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो वो होगी यहाँ पे Nursing Superintendent के लिए एंड यहाँ पे आपको सिंपली आपको डिटेल भरने होंगे एंड उसके बाद आप अप्लाई कर सकेंगे। वहीं अगर आप किसी दूसरी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप उसमें सिंपली क्लिक कीजिएगा एंड यहाँ पे नया पेज खुल जाएगा। यहाँ पे house attendant, house keeping aspirants यहाँ पे आप देख सकते हैं। इन जॉब पोस्टों के लिए आप अप्लाई कीजिएगा एंड यहाँ से आप अप्लाई कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक लाइक जरूर कीजिएगा, nowalert का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा एंड बेल आइकन को ऑल में सेट कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट जॉब्स के अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँचती रहे एंड आप मेरी और भी वीडियोस देख सकते हैं, उन जॉब पोस्टों के लिए भी अप्लाई कर पाएंगे। सो मिलते हैं हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye. Hello friends, now.